दोस्तो क्या आपको पता है पहले मुर्गी या अन्डा और क्या आपको यह पता है कि पहले पेंसी से लिखे सब्दों को मिटाने के लिए किसका उप्योग केया जाता था और क्या आपको यह पता है कि कांच भी सर सकता है अगर नहीं पता तो हमारी वीडियो को अंतक जरूर देखें आजम ऐसे ही दस फेक्ट के बारे में बताएंगे अब तक का सबसे लंबा पेड एक उस्टेलियन आई नील गीरी था फेक्ट नमबर दो रबर के आविसकार से पहले पेंसिल का आविसकार हुआ था पेंसिल से लिखे सब्दों को मिटाने के लिए पहले ब्रेट का इस्तिमाल किया जाता था फेक्ट नमबर थ्री मुर्गी पहले आई थी या अंडा विग्नानिकों ने इस बात का पता लगाया है कि मुर्गी पहले आई थी नकी अंडा क्योंकि अंडे के खोल में पाया जाने वाला प्रोटीन सिर्फ मुर्गी द्वारा ही निमित किया जाता है फेक्ट नमबर फोर कि आप जानते हैं काच भी सर जाता है काच को सरने में करीब 4,000 वर्ष लगते हैं जबकि पलाश्टे को सरने में 450 वर्ष लगते हैं फेक्ट नमबर फाइब सोथ करताओं के मुताबिक एर्ट का पला मामला 1920 में कांगो सर्ग की सांसर में सामने आया था फेक्ट नमबर 6 पित्वी पर करीब 8.7 मिलियन परकाल के जीवित पर जाती हैं जिन में से 2.2 मिलियन तो केवल महासागरों में पाई जाती हैं फेक्ट नमबर 7 आप जानते होंगे कि टोईलेट में टोईलेट पेपर का परियोग भी किया जाता है पर क्या आप जानते हैं कि प्रति दिन 27,000 बुक्ष केबल टोइलेट पेपर बनाने के लिए काट दिये जाते हैं फेक नमबर एट क्या आप जानते हैं हाथ मेलाने से जितने किटानों स्थान तरीत होते हैं उतने चुमने से भी नहीं होते हैं फेक नमबर नाइन आपने सुक्रगर का नाम सुना होगा पर क्या आप जानते हैं कि सुक्रगर का एक दिन धरती के एक साल का बराबर होता है फेक नमबर तेन आप जानते होंगे कि सूरज धर्ती से बढ़ा है पर कि आप जानते हैं कि सूरज धर्ती से लाखो बुना बढ़ा है यानि सूरज में लाखो धर्ती समाजाई इतना बढ़ा है दोस्तों आपको हमारी या वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं और हमारे चनल को सस्काइब करें हम मिलते हैं अबली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद